दोस्तों, बहुत सा फ्रेंड का ये रिक्वेस्ट है कि जो आपका Eot Crane में rotary limit switch रहता है, gravity limit switch रहता है और लीवर टाइप limit switch रहता है, इसका आखिर कनेक्शन हम लोग किस तरह से करेंगे, एकदम पॉइंट टू पॉइंट अगर समझा दीजिएगा तो हम लोगों को काम करने में कुछ भी दिक्कत नहीं होगा। दोस्तों, आज जिस तरह से मैं आप लोगों को बताऊंगा, वीडियो को अच्छा से देखना है और फॉलो करना है और एक एक जो पॉइंट होता है इसको बहुत बारीकी से समझना है। जब आप प्रैक्टिकल में काम कीजिएगा कुछ भी आपको दिक्कत नहीं होगा। बहुत सा फ्रेंड हमसे ये रिक्वेस्ट किया था कि जिसके ऊपर आप वीडियो बनाइएगा थोड़ा थोड़ा इमेज डाल दीजिएगा, इसमें क्या होगा हम लोगों को क्लीन समझ में आ जाएगा और काम करने में कुछ दिक्कत नहीं होगा। तो दोस्तों, मैं आप लोगों को एक ही बात बोलूँगा, अभी जो टॉपिक के ऊपर हम वीडियो बना कर आप लोगों को समझा रहे हैं, इसका ऑलरेडी प्रैक्टिकल वीडियो अपना ही यूट्यूब चैनल में पहले मैं डाला हूँ और एक एक पॉइंट आप लोगों को दिखाया हूँ। उसके बाद जो बाद में वीडियो आता है उतना मैं एडिटिंग नहीं करता हूँ। कुछ कुछ फ्रेंड को दिक्कत भी होता है और कुछ कुछ फ्रेंड को कुछ दिक्कत नहीं होता है। जो एक बार प्रैक्टिकल में देख लिया है उसके लिए तो कोई दिक्कत नहीं होता है। बहुत सा फ्रेंड जो है फर्स्ट टाइम यूट्यूब चैनल में आया है और वो कभी इस टॉपिक के ऊपर बारे में अच्छा से सोचा भी नहीं है। और मैं जो क्लास देता हूँ ऑनलाइन क्लास, उस पर भी एक ही बात बोलता हूँ कि बहुत बारीकी से आपको सोचना है। जब बारीकी से एक एक पॉइंट के बारे में काम करिएगा, सोचिएगा, तो समझने में कुछ भी दिक्कत नहीं होगा। और अगर आप अच्छा से ये सब गाइडलाइन फॉलो नहीं करते हैं तो आपके अंदर में लाइफ टाइम डाउट बना हुआ रहेगा। और इस वीडियो को देखने के बाद जब आप प्रैक्टिकल में काम करिएगा उस टाइम एक बार आपको मिला के भी देखना है कि सेम टू सेम मैच हो रहा है या नहीं हो रहा है। जैसे दोस्तों, किसी भी जो Eot Crane है उसमें जाकर मिला के देखिएगा तो आज का जो वीडियो है यही सेम टू सेम आपको देखने के लिए मिलेगा। जैसे एक फेज और न्यूट्रल आया तो इस जगह में जो आपका न्यूट्रल का कनेक्शन है, न्यूट्रल के साथ कुछ भी आपका इंटरलॉक दिया हुआ नहीं है। जितना भी इंटरलॉक दिया हुआ है वो फेज के साथ दिया हुआ है। तो फेज आया, आने के बाद किस में इन हुआ ना, एमसीबी में इन हुआ। जब आप एमसीबी को ऑन करिएगा तो सप्लाई आगे आएगा, किस में आएगा, ऑयलर में आएगा।
ऑयलर से जब आपका आउट होगा, आउट होने के बाद किस में आएगा, ये हो गया आपका कनेक्टर। कनेक्टर के ही पास जाके जब आप ओरिजिनल डायग्राम देखिएगा, इसके साथ में जब फेरुल नंबर मैच करिएगा तो देखिएगा सेम टू सेम। ऑलरेडी मैं वीडियो अपलोड करके रखा हूँ, कौन कौन सा फेरुल नंबर रहता है, कहाँ पे कनेक्टर रहता है। इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि पॉइंट टू पॉइंट वीडियो को आपको देखना पड़ेगा, तब बारीकी से समझ में आ जाएगा। और ये जो वीडियो बना रहा हूँ इसमें तो उतना डिटेल्स मैं डालता नहीं हूँ, थोड़ा थोड़ा जो लाइन पकड़ना चाहिए वो पकड़ के मैं आप लोगों को समझाता हूँ। जब आपके मन में क्वेश्चन आएगा ऑटोमेटिक आप इसके ऊपर ज़्यादा ध्यान दीजिएगा और कोशिश करिएगा सीखने के लिए। तो यही जो यूट्यूब चैनल है इसमें हर चीज़ का प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है। अगर आपको पूरा डिटेल्स में चाहिए उसका भी वीडियो है। आपको क्या सर्च करना है, main hoist, auxiliary hoist, long travel, cross travel, technician Tapan. अगर आपको मेन होस्ट का चाहिए तो मेन होस्ट Technician Tapan, देखिएगा मेरा ही वीडियो आपके तुरंत सामने में आ जाएगा। बहुत से फ्रेंड इस टाइप से सोच करता है, Eot crane main hoist panel technician Tapan, तुरंत आ जाएगा। सिर्फ आपको ये समझना पड़ेगा कि हम ये यूट्यूब चैनल में आए हैं तो किस तरह से हम सर्च करेंगे। जब आपको वीडियो नहीं मिलेगा तब आप हमको बताइएगा। यहाँ से फेज सप्लाई आया, किस में आया, कनेक्टर में आया। तो कनेक्टर के ही पास देख के आपको क्या पता चलता है ना, यहाँ से आपका दो गो वायर है। दो गो वायर किस लिए है, एक वायर जो है ये आपका जा रहा है मास्टर कंट्रोलर में, जो आपका रेजिस्टेंस वन, रेजिस्टेंस टू, रेजिस्टेंस थ्री और तीन गो स्टेप के लिए कॉन्टेक्टर लगा हुआ है और मास्टर कंट्रोलर में जो तीन गो किट दिया हुआ है इसमें जा रहा है। और यही सेम टू सेम कनेक्टर से और एक वायर लिया है और इस जगह में आपका जोड़ दिया है। जोड़ने के बाद किसमें लेके आया है ना, सीधा आपका लेके आया है rotary limit switch में। नाम एकदम क्लीन आपको याद करके रखना है, rotary limit switch में। rotary limit switch में जब आप प्रैक्टिकल में देखिएगा ठीक इस टाइप का आपको दिखाई देगा। और प्रैक्टिकल में जब कनेक्शन भी कीजिएगा तो एकदम सेम टू सेम ये डायग्राम में जिस तरह से बना हुआ है यही कनेक्शन आपको करना है। तो यहाँ पे आपका आ गया फेज। आने के बाद इस वायर का नाम क्या है, इसको हम लोग ज़्यादातर बोलते हैं कॉमन। और जो दो गो वायर है ये हो गया हमारा फॉरवर्ड का। limit switch में जो किट है, कॉन्टैक्ट किट, ये फॉरवर्ड साइड का किट है और ये आपका रिवर्स साइड का किट है। तो limit switch से जैसे ही आउट करके आएगा, किसमें आएगा, सीधा आ जाएगा मास्टर कंट्रोलर में।
एक वायर आएगा आपका फॉरवर्ड साइड में और दूसरा वायर आएगा आपका रिवर्स साइड में। अभी आपका डाउट क्लियर हो गया होगा कि limit switch का कनेक्शन किस तरह से दिया हुआ रहता है। इसके ऊपर बहुत सा फ्रेंड को डाउट था कि क्लीन समझ में नहीं आ रहा है, इसी जगह से ही ज़्यादातर डाउट हो रहा था। इसीलिए इस video में मैं कनेक्टर देकर आप लोगों को क्लीन समझा दिया हूँ। और ये भी आपको कन्फर्म हो गया है कि मास्टर कंट्रोलर में डायरेक्ट आपका जो फेज सप्लाई है वो नहीं आता है, लेकिन जब आप प्रैक्टिकल में डायग्राम देखते हैं तो आपको थोड़ा सा डाउट आ जाता है। तो इस टाइप से अगर आप इस जगह को सोचिएगा कि यहाँ पे हमारा दो गो वायर है तो अब आपको कुछ भी दिक्कत नहीं होगा। डायग्राम जो है क्लीन आपको समझना पड़ेगा। जब आप कोई इंटरव्यू दीजिएगा और आपसे पूछेगा कि एक चाहे long travel, cross travel, main hoist, auxiliary hoist या माइक्रो हॉस्ट, इसका limit switch का कनेक्शन किस तरह से होता है ना, फेज सप्लाई आता है, आने के बाद इस जगह में आपका दो गो वायर होता है, एक वायर आपका सीधा आ जाता है मास्टर कंट्रोलर का जो रजिस्टर्स का लिए तीन गो किट है R one, R two, R three, और जो और एक वायर है ये हमारा सीधा आ जाता है rotary limit switch में। और rotary limit switch में दो गो किट रहता है, एक आपका फॉरवर्ड का, एक आपका रिवर्स का। जो आपका कॉमन वायर होता है यहाँ से आपका लूप दिया हुआ रहता है दोनों किट में। तो अभी जब तक ये limit switch का किट, कॉन्टैक्ट किट ये एनसी बना हुआ रहेगा तभी आपका मास्टर कंट्रोलर तक सप्लाई आएगा। कोई कारण से अगर ये फॉरवर्ड साइड का किट एनओ हो जाएगा तो फॉरवर्ड साइड आपका बंद हो जाएगा, और रिवर्स साइड अगर कोई कारण से एनओ हो जाएगा तो रिवर्स साइड आपका बंद हो जाएगा। इसीलिए जब आपका Eot Crane में फॉल्ट आता है कि एक साइड चल रहा है या एक साइड नहीं चल रहा है, उस टाइम सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, rotary limit switch का अच्छा से चेक करते हैं। और बारीकी से जब सोचिएगा, बारीकी से जब काम कीजिएगा तभी एक एक पॉइंट का आप नॉलेज बना सकते हैं। तो इस जगह में फॉरवर्ड का किट कौन सा है, रिवर्स का किट कौन सा है, ये कन्फर्म हो गया। अभी इसके बाद जो आपका फॉरवर्ड साइड का मास्टर कंट्रोलर का किट में इन हुआ, limit switch से आउट होके आने के बाद, ये दोनों वायर बिल्कुल देखिए अलग अलग आ रहा है। एक वायर आपका किस में घुस रहा है, फॉरवर्ड साइड का मास्टर कंट्रोलर का किट में घुस रहा है, और एक वायर आपका रिवर्स साइड का मास्टर कंट्रोलर का किट में घुस रहा है। जब आपका मास्टर कंट्रोलर का जो किट है, ये जो एनओ बना हुआ है, ये जैसे ही एनसी बनेगा तो फेज सप्लाई किस में आएगा ना, ये जो रिवर्स का कॉन्टेक्टर है इसका एनसी में, और यहाँ से आउट होने के बाद सीधा आ जाएगा जो आपका फॉरवर्ड का पावर कॉन्टेक्टर है इसका ए वन का टर्मिनल में। Same to same reverse side भी काम करेगा।
फेज सप्लाई आया, किसमें इन हुआ ना, रिवर्स साइड का जो मास्टर कंट्रोलर का किट है इसमें आपका इन हुआ। यहाँ से आउट होने के बाद जो फॉरवर्ड साइड का एनसी पॉइंट है इसमें इन होगा और यहाँ से आउट होने के बाद रिवर्स साइड का जो पावर कॉन्ट्रैक्टर है इसका ए वन का टर्मिनल में आ जाएगा। इसी तरह से आपको समझना है। अभी मैं आप लोग को ये बताऊंगा कि जो न्यूट्रल से limit switch का कनेक्शन दिया हुआ रहता है वो किस टाइप से करना है। दोस्तों इस जगह में जिस तरह से फेज से कनेक्शन दिया हुआ है सेम टू सेम न्यूट्रल पे भी यही कनेक्शन करना पड़ता है। सिर्फ आप जब तक एक बार प्रैक्टिकल में कीजिएगा नहीं तब तक डाउट क्लियर नहीं होता है। अगर आपको न्यूट्रल से भी इंटरलॉक चाहिए तो मैं आप लोगों को क्या बताया हूँ कि main hoist, auxiliary hoist, long treble, cross treble ये लिखने के बाद सर्च कीजिएगा Technician Tapan, तो ऑलरेडी आपके पास वीडियो आ जाएगा और न्यूट्रल से किस तरह से इंटरलॉक दिया हुआ रहता है इसके बारे में भी आपको पता चल जाएगा। और जब आप इंटरव्यू दीजिएगा और आपको कनेक्शन बनाने के लिए बोलेगा तो बहुत आसान तरीके से बना सकते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो के लिए इतना ही। नमस्कार, जय हिंद।